राजनों गाम जिले के डौंगरगड में रेल मंत्राले की यात्री सुविधा समीती के अधिया अक्ष्रमेश्चंद्र रतन ने डौंगरगड रेलवे स्टेशन की संपूरन जानकारी एवं नागपूर मंडल द्वारा यात्रियों को दी जाने वाली यात्री सुविधाओं क के संबंध में डोंगरगड पहुंचकर रेलवे स्टेशन का निरिक्षन किया एवं जानकारी भी हासिल की निरिक्षन के दोरान रेलमंडन के अधिकारी एवं करमचारी मौझूद रहे उनके आगमन पर रेलवे के अधिकारियों एवं करमचारियों ने उनका स्वागत किया यात्री सुविदा समीधी के अध्यक्ष्रमी शंद्र रतन ने दोंगरगर रेलवे स्टेशन का बारीकी से निरिक्षन किया। अपने निरिक्षन में उन्होंने स्टेशन के प्लैटपॉर्म क्रमा एक एवं दो का बारीकी से निरिक्षन करते हुए प्लैटपॉर्म में लगी सार्चनिक नलों के पानी की जांच करवाई, साथी स्टोलों में बिकने वाले पानी की बोटल में नीर कमपनी की जगा बिसले प्रबंदक को निर्देश दिये जिसके पश्चात उन्होंने रेलवे स्टेशन में बैठे यात्रियों से यात्रिय सुविधा से संबन्दित समस्या के बारे में पूछताच की पूछताच के बाद रेल यात्रियों ने कहा कि सब कुछ अच्छा है तथा साफ सफाई के सुविधा भी ठीक ठाक है रमेश चंद्र रतन सुविधा समीधी के अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार दोंगरगड के दूरे पर आये थे उन्होंने डोंगरगड रेलवे स्टेशन की साफ सफाई की काफी प्रशंसा भी की डोंगरगड के इलेक्ट्रोनिक मीडिया के पत्रकारों ने उनसे मुलाकात कर सभी एक्सप्रेस ट्रेनों के डोंगरगड में स्टॉपेज की मांग को लेकर एक ज्यापन दिया उन्होंने ट्रेन के स्टॉपेज के लिए श्वासन भी दिया है तो उसकी चिंता हम करते हुए पुनह में कहना चाहता हूं कि शरकार भी और रेल मंतरा ले भी आपके यात्रियों के जो चिंता है उसका निराकर्ण करने के लिए हमारे अथक प्रयास हैं और इसलिए आज हमारा आगवन हुआ है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर श्लिक कर बेल आइकन को दबाए